हेलो स्टुडेंट्स मेरा नाम गौराव मलिक है मैं केंद्रिविद्याल्य में टीचर हूँ और आज हम करेंगे क्लास फॉर इवियस लुकिंग अराउंड डास चैप्टर 16 अबिजी मन्त की वर्कशीट जो बच्चे इस चैनल पर नए है वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुँचते रहे हैं बच्चो पहला जो कॉश्चन है वो multiple choice कॉश्चन है उसमें दिया है select the best option आपको चार ओप्शन दिये जाएंगे और उसमें से आपको best option सेलेक्ट करना है तो पहला question इसमें है birds make nest spore यानि कि जो चिडिया है वो गोंसला किसके लिए बनाती है पहला दिया looking after their young ones अपने जो बच्चे हैं उनकी देखवाल के लिए hatching their eggs अपने अंडे जो है hatch करने के लिए या laying eggs अंडे देने के लिए या फिर all of these या फिर इन सभी के लिए तो जो correct option है that is option d all of these इन सभी कामों के लिए जो है birds अपना nest बनाती है घौसला बनाती है next question है the Indian Robin may build its nest यानि कि जो Indian Robin है Indian Robin किसे कहते हैं जो कल्चिडी होती है उसको Indian Robin कहा जाता है और उसमें पूछा गया है कि जो Indian Robin है अपना nest कहा बनाती है तो इसमें पहला option दिया है among stones on the ground यानि कि जमीन पर जो पत्फर पड़े होते हैं उनके बीच में बनाती है या high up on a tree पेड़ पर उची जगह पर बनाती है inside a deserted house यानि किसी खाली पड़ी इमारत में मकान में बनाती है या फिर any of these या इन सभी जगह बना लेती है तो correct option है option a among stones on the ground जो कलचिडी है Indian Robin है वो stones के बीच में पत्थरों के बीच में अपना घर बनाती है next question है the dash lays its eggs inside two leaves it has stitched it together यानि कि इसमें पूछा गया कि कौन सी चड़िया है जो अपने अंडे दो पत्तियों को सील कर उसके बीच में अपने जो है eggs को ले करती है तो आपको options दिये हुए है crow है barbet then coil या फिर option d tailor bird तो इसमें से जो tailor bird है option d वो क्या करती है दो पत्तियों को leaves को stitch करती है और उसके बीच में अपने जो है eggs को ले करती है d is the correct option next question है the barbet makes a nest which इसमें पूछा गया है कि जो barbet bird है या इसको copper smith barbet भी बोलते हैं या फिर इसको हिंदी में बसंता कटखोरा या ठटेरा नाम से जाना जाता है तो यह कहां अपना जो है nest बनाती है यह आपको बताना है so which is inside a hole in a tree trunk यानि कि जो tree की trunk है उसमें एक hole जो बना होता है उसके अंदर जो है वो अपना nest बनाती है या फिर which is inside a building या किसी building के अंदर किसी इमारत के अंदर बनाती है या फिर which hangs from a bush यानि कि किसी जाड़ी से लटकता हुआ घर बनाती है या फिर which is made of wire and wood यानि कि जो तार का और लकडी का बना हुआ घर हो ऐसा घर बनाती है तो जो copper smith barbet है actually आपने देखा भी होगा जो ठुक ठुक करती है आपके wood में जो है छेद करती है so that is called copper smith barbet या इसको कटखोरा भी आप नाम से जानते हैं so इसका correct option है option a the house of the barbet or we can say the nest of the barbet is inside a hole in a tree trunk next दिया है dash steel bird eggs to eat them यानि कि इन में से कौन से जो है जानवर है जो चिडियों के अंडे चुरा लेते हैं उन्हें खाने के लिए option a दिया है cross या फिर squirrels यानि कि कौन और जो आपका गिलहरी होती है वो स्टील करते हैं वो चुराते हैं या option b cats and rats यानि कि जो billy और जो चुँए होते हैं वो चुराते हैं या option c में है both a and b यानि कि ये चारो ही चुराते हैं या फिर option d में है neither a nor b यानि कि इन में से कोई नहीं चुराता तो जितने भी यहां पर option a और option b में जो आपके animals दिये हैं वो क्या करते हैं वो birds के eggs को चुरा लेते हैं So, C is the correct option, both A and B Next question दिया है Write T for true and F for false statements यहाँ पर आपको कुछ statements दिये गए हैं और उन में से आपको जो true statement है उनके लिए T लिखना है और false statement के लिए F लिखना है तो पहला statement है Only the female bird makes the nest इसमें कहा गया है कि केवल जो female bird है वही घौसला बनाती है तो यह जो option है यह false है क्योंकि male birds जो है mostly घौसला बनाते हैं और female उन में से choose करके जो है egg देते हैं और कुछ females भी जो है nest बनाती है तो option 1 जो है that is false Next है The coil lays its eggs in another bird's nest यानि कि जो coil जो चिडिया है वो दूसरे किसी चिडिया के घौसले में अपने अंडे देती है यह इसमें कहा गया है तो यह जो statement है यह true है क्योंकि coil जो है वो crow के nest में अपने egg देती है और crow अपने eggs के साथ अपने egg समझ के उनको hedge करता है Next है Some birds suck nectar from flowers यानि कि कुछ ऐसी birds होती है जो फूलों से उसका rust जो है वो सक करती है तो उनकी चौँच इसी तरह pointed होती है वो क्या stroke के जैसी चौँच होती है ताकि उन्हें flowers से nectar सक करने में help मिले ऐसी एक bird है hummingbird तो यह जो third है that is true Next दिया है a straight pointed beak in a bird is helpful to tear and eat meat यानि कि जो straight pointed beak जो beak होती है चौँच होती है जो flesh है या meat है उसको tear करने और उसे खाने में मदद करती है So that is false क्योंकि जो pointed straight beak होती है वो tear करने में मदद नहीं करती जो curved और curved beak होती है वही tear करने में मदद करती है तो यह option false है Next है snakes do not use their teeth for chewing their food यानि कि जो साप है वो अपने दातों का इस्तेमाल खाना चबाने के लिए नहीं करते हैं यह option में दिया गया है तो यह true है क्योंकि जो snake के teeth होते हैं वो hollow teeth होते हैं जिनको fangs बोला जाता है और वो केवल जो है venom spit करने के लिए ही उसका इस्तेमाल करते हैं और जो snakes होते हैं वो अपने शिकार को chew नहीं करते बलकि सीधे जो है निगलते हैं next question दिया है fill in the blanks आपको एक help box दिया गया है और इसी help box की मदद से आपको fill up करना है तो पहला fill up है the baby in the robin's nest had its beak wide open because it was waiting for dash to be given by its mother यानि कि जो robin जो कलचिडी है उसके nest में जो baby bird है उसने अपनी चौच खोली हुई है वो किस चीज का wait कर रही है the baby robin is waiting for food to be given by its mother क्योंकि उसकी mother जो है उसको food देने वाली है उसके मा के द्वारा food देने का वो है जो wait कर रही है next दिया है the dash weaver bird make beautifully worn nests यो weaver bird होती है वो क्या करती है nest को weave करके बनाती है तो जिस तरह weavers कपड़े बुनते हैं इसी तरह जो weaver bird है वो nest बनाती है और उसके weaver bird के जो nest है वो hanging जो है बुष के उपर hanging nest होते हैं तो इसमें पूछा है कौन सी weaver bird बनाती है तो male weaver bird जो होती है वो जो है woven nest बनाती है और female उनमें से best जो उसको nest लगता है जिसका सबसे सुन्दर nest लगता है उसी के nest में अपने अंडे देती है next है the cat's teeth are dashed so that it can tear and cut meat easily जो cat के teeth कैसे होते हैं शार्प होते हैं तो ताकि वो उसको meat को tear कर सके और cut कर सके आसानी से next दिया है cows have large and flat teeth on the dash of their mouth to dash the grass यानी कि जो गाएं है उसके लंबे और flat teeth होते हैं तो चप्टे दांत होते हैं तो किस side होते हैं on the side of their mouth mouth के side में होते हैं ताकि वो grass को क्या कर सके chew कर सके यानी कि चबा सके next है a curved upper beak in a bird is useful for यानी कि जब upper beak curve होती है वो किस चीज में मदद करती है that help in breaking and crushing seeds seeds को तोड़ने में break करने में और crush करने में help करती है इस तरह की जो beak होती है जो आपके parrot है जब फिर pigeon है उनकी इस तरह की curved upper beak होती है ताकि वो grains को easily break कर सके उसके बाद next दिया है most birds make their nest in the beginning of dash season यानी कि ज़्यादा तर जो birds है अपना nest कब बनाती है in the beginning of summer season यानी कि जो गर्मियों के मौसम की शुरुवाती time है जो अप्रेल का महीना होता है तो उस समय जो है birds mostly अपने nest बनाती है next दिया है birds dash depend on the food they eat birds beak depends on the food they eat जो birds की beak होती है जिस तरह का birds खाना खाती है उसी तरह की उनकी beak होती है जैसे hummingbird जो है वो flowers से nectar सक करती है तो उसकी long pointed beak होती है जैसे pigeon जो है उसकी curd beak होती है तो जिस तरह का भी birds जो है खाना खाते है उसी के उपर उसकी जो beak होती है जो चौच होती है उसके खाने के उपर depend करती है next दिया है dash birds migrate for food change of habitat or because of extreme climate यानि कि कुछ birds होती है वो अपना जगह बदलने के लिए या जब extreme climate change आता है उस चीज से बचने के लिए या अपने food के लिए जो है migrate करती है तो कौन सी birds होती है तो migrate पे उनका नाम है migratory bird तो इस तरह की birds क्या करती है वो दूसरी country से या एक जगह से migrate होके दूसरी जगह चले जाती है और जैसे ही वो जो season है वो over होता है फिर से वापस अपने जो home place है वहाँ पर वापस migrate कर जाती है next दिया है teeth of a dash grow throughout its life यनकी एक ऐसा भी जानवर है उसके जो teeth है उसके दात है हमेशा बढ़ते रहते हैं तो वो कौन सा जानवर है squirrel जो गिलहरी है उसके दात हमेशा बढ़ते रहते हैं इसलिए वो हमेशा चीजों को कुतरती रहती है ताकि अपने दातों को गिस सके next दिया है enemies of birds wait for a chance to dash their eggs जो birds के enemies होते हैं जैसे cat है rat है squirrel है या फिर humans है तो ये सभी क्या करते हैं या crow है तो वो सभी एक chance जो है ढूंडते रहते हैं ताकि वो क्या कर सके to eat their eggs ताकि वो उनके अंडो को खा सके next question है match the bird in column A with the description of its nest in column B by drawing arrows इसमें दो column आपको दिये गए हैं पहले column में आपको birds का नाम दिया गया है और दूसरे column में उन birds का जो nest है उसका description दिया गया है तो आपको column A से column B में match करना है कि कि किस bird का कैसा nest होता है तो पहला दिया है Indian Robin जिसको आप कल्चिरी भी कहते हैं तो उसका nest कैसा होता है Indian Robin made in the nest of Indian Robin is made in between stones with grass covered with soft twigs and roots या नीचे जमीन पर stones के बीच में जो है Indian Robin अपना घर बनाती है और उसका जो घर होता है nest होता है उसमें grass से या soft twigs जो twigs का मतलब होता है टहनिया जो soft टहनिया होती है या roots होती है जो पेड की जड़ होती है उन सब से मिलके Indian Robin अपना nest बनाती है next है crow, crow कैसा बनाता है? crow nest is made high on a tree with wood and wire यानि की जो crow का nest होता है वो पेड़ पर बहुत उची जगए होता है जो उचे पेड़ है उस पर बनाता है और उसका जो nest है उसमें वो सारी चीज़े यूज़ कर सकता है जो hardwood होती है wire यूज़ कर सकता है या twigs यूज़ कर सकता है next यह है dove, dove का जो nest होता है made in a mehndi hedge और among thorns of a cactus यह mehndi की जो जाड़ी होती है और जो cactus के काटे भरे cactus के thorns होते हैं उनके बीच में अपना घर बनाता है ताकि उसके जो eggs है वो किसी भी enemy से safe रहे उसके बाद pigeon, pigeon कहाँ बनाता है pigeon made inside a house किसी घर के अंदर या किसी deserted building के अंदर जो pigeon है वो अपना घर बनाते हैं तो जैसे pigeon बनाते हैं इसी तरह sparrow का भी घर किसी deserted building में आपको मिलेगा उसके बाद आता है barbet या इसको copper smith barbet कहते हैं तो यह कहाँ बनाती है made in a hole in a tree trunk यानि कि पेड के अंदर एक hole होता है पेड की trunk के अंदर तो उसके अंदर barbet अपना घर बनाती है then coil जो है coil अपना nest बनाती नहीं है then it does not make its own nest जो coil है वो अपने अंडे crow के nest में रखती है उसके बाद यह sunbird sunbird hangs from the branch of a tree यानि कि sunbird का जो nest है that hangs from the branch of a tree वो अपना एक hanging जो घर है वो बनाती है उसके बाद दिया है copper smith copper smith या barbet भी इसको बोलते हैं hole in a tree trunk तो जो tree trunk के अंदर hole बना करके उसके अंदर अपना nest copper smith बनाती है next question देखिए इसमें दिया है identify the birds shown with their names by drawing lines बीच में कुछ आपको सारी birds के नाम दिये हैं और आपको दोनों साइड उनकी pictures दी हैं तो आपको identify करना हैं तो सबसे पहले देखिए sunbird तो यह जो आपको colorful चिडिया दिख रही है that is sunbird उसके बाद दिया है dove तो this is called dove और उसके बाद में goil आप देख सकते हैं उपर की तरफ that is goil then उसके बाद है crow crow आप इधर देखिए जो आपका right side में है crow then उसके बाद barbit जो आपको ये green दिख रहा है so that is barbit उसके बाद viewer bird तो यहाँ आपको एक घौसला नीचे corner में दिख रहा होगा जो view करके बनाया गया है so ये जो उसके बराबर में bird दी है that is viewer bird उसके बाद दिया है Indian robin जिसको कल्चिरी भी बोलते हैं तो ये उसी के बराबर में देख सकते हैं आप that is Indian robin और उसके बाद tailor bird दिया है तो जो leaves को stitch करके जो गोसला बनाया गया है तो यहाँ देख सकते हैं ये है tailor bird बच्चो next आता है very short answer type questions इसमें आपको one word या फिर one sentence में आपको इसके answer देने है तो इसमें पहला question दिया है how is Indian robin's nest made तो हमने दो जगे इस question को पढ़ लिया है कि Indian robin का nest जो है वो कैसे बनाया जा सकता है so you can write it Indian robin's nest is made in between stones with grass covered with soft twigs and roots यानि कि जो Indian robin का nest है वो stones के बीच में बनाया जाता है जिसमें grass use होता है या फिर उसको किस से cover करते हैं soft twigs का मतलब होता है जो पेडों की soft tahiniya होती है then roots और जो जड़े होती है उन सब से मिलके जो है Indian robin अपना घर बनाती है then next है where does the dove make its nest dove जो है अपना nest कहां बनाती है so dove makes its nest in mehendi hedge यानि कि mehendi की जो जाड़ी होती है hedge होती है उसमें बनाती है और among thorns of cactus यानि कि जो cactus के काटे होते हैं उनके बीच में या फिर अपना घर जो है dove बनाती है बचो अगला दिया है which creatures are enemies of birds यानि कि कौन से जीव जनतु है जो की जो पक्षी है पक्षियों के दुश्मन है या आपको बताना है तो humans, crows, squirrels, cats, rats, etc are enemies of birds यानि कि जो मानव होते हैं human beings होते हैं वो क्या करते हैं उनके जो habitat है उसको खतम कर देते हैं पेड काट देते हैं तो इस तरह से humans भी जो है birds के क्या है enemy है उसके बाद crow जो है उसके egg खा जाती है squirrel, cat, rat ये सभी उसके eggs को खा जाते हैं तो they are also enemies of these birds उसके बाद next question दिया है which bird makes its nest even with spiders cobwebs तो इसमें आपको बताना है cobwebs का मतलब क्या होता है जो मकडियों के जाले होते है that is called cobweb तो कौन सी ऐसी bird है जो spider cobweb का भी इस्तेमाल जो है अपना nest बनाने के लिए करती है so that is sunbird sunbird क्या करती है अपना nest बनाने के बाद उसके चारो और cobweb को लपेट देती है तो इस तरह से जो है उसको cobweb एक तरह से अब उसके nest को एक जगेट टाई करके रखता है so sunbird makes its nest even with spiders cobwebs अगला question दिया है what is odd about squirrel's teeth compared to those of other animals यानि कि आपको एक squirrel teeth के बारे में कुछ अलग जो विचित्र है मैंने आपको पहले भी बताया था जो squirrel के teeth है so squirrel's teeth keeps growing throughout its life यानि कि जो squirrel के teeth है वो क्या करते हैं grow करते रहते हैं पूरी जिंदगी इसलिए वो क्या करती है वो चीजों को tear करती रहती है ताकि वो अपने दांतों को घिस सके next question है short answer type questions और इसमें आपको 30 to 40 words में आंजर देने हैं तो इसमें पहला है why is April a very busy month for birds इसमें पूछा गया कि जो अपरेल का महीना है वो birds के लिए पक्षियों के लिए बहुती व्यस्त महीना क्यूं होता है तो ये मैंने पहले भी आपको बताया था जो starting में हमने discuss किया था कि जो summer season है starting summer है उसमें birds अपना nest बनाती है तो इसलिए उसके लिए वो क्या होता है busy होता है so we can write because birds build their nests in the month of April so that is why it is very busy for them तो next दिया है what is the behavior of weaver birds when they decide to have a nest for laying eggs यानि कि जो weaver birds होती है actually जो इसमें पूछा गया है particularly जो female weaver birds होती है वो किस तरह से nest का decide करती है जब उनको अंडा देना होता है eggs ले करना होता है तो जो weaver bird है the female weaver bird looks at all the nests made by male birds जो male birds है वो nest बनाती है और जो female weaver bird है वो सभी nest को देखती है and chooses the one that she likes the best and decides in which to lay her eggs और चूज करती है जो उनमें से best है उसी में अपने eggs को ले करती है next question दिया है how do birds use their nests इसमें पूछा गया है कि जो चिडिया है वो अपने nest का अपने घोसले का किस तरह से इस्तिमाल करती है so birds use their nest to lay eggs hatch them and to look after their young ones यानि कि जो birds है वो अंडे देने के लिए उन्हें hatch करने के लिए और अपने बच्चों की देखभाल करने के लिए nest का इस्तेमाल करती है जब उसके young ones जो है बड़े हो जाते है वो क्या करते है birds nest को छोड़ देते है जैसे human beings क्या करते है human beings की जो dwelling है जो habitat है वो permanent होता है वो हमेशे उसमें रहते है लेकिन जो birds है जैसे ही उसके young one बड़े होते है ऐसे ही अपने habitat को छोड़ देते है what they are like and what they do तो इसमें आपको एक table दी गई है इसमें पहले कॉलम में आपको animals का नाम दिया गया है दूसरे कॉलम में आपको बताना है कि उसका जो teeth है उसका description आपको देना है और तीसरे कॉलम में आपको बताना है कि वो उन दातों से क्या करती है what the teeth do जो animal का teeth है उससे क्या अस्तेमाल लिया जाता है तो पहला जो जानवर दिया है that is squirrel squirrel का मतलब होता है गिलहरी तो गिलहरी के teeth का description आपको देना है so keeps growing throughout life जो squirrel के teeth है आज इवन बढ़ते रहते हैं यानि कि ये अकेला ऐसा जानवर है जिसके दाथ हमेशा बढ़ते रहते हैं और वो उससे क्या करती है knowing on things यानि कि चीजों को कुतरती रहती है g-n-a-w-i-n-g तो इसमें g silent रहता है और इसको बोलते हैं knowing on things यानि कि चीजों को कुतरना तो squirrel आपने देखा होगा हमेशा आपको चीजों को कुतरते हुए मिलेगी so next है cat cat के जो teeth होते हैं that is sharp teeth पहने दांत होते हैं to tear and cut meat यानि कि meat को काटने और tear करने के लिए उसका इस्तेमाल किया जाता है उसके बाद cow cow के जो teeth होते हैं short front teeth जो आगे के दांत होते हैं and large and flat side teeth जो side teeth होते हैं वो लंबे होते हैं और flat यानि कि चप्ते होते हैं और वो front teeth जो है snipping के लिए काम आते हैं जो grass है उसको काटने के लिए काम आता है and side teeth जो है chewing के काम आता है grass को chew करने के लिए उसके बाद दिया है snake snake के sharp and hollow curd teeth यानि कि जो snake के teeth होते हैं शार्फ होते हैं पैने होते हैं और होलो अंदर से खोकले होते हैं और कर्व होते हैं तो इसको fanks भी बोला जाता है और उसका काम क्या होता है to bite their enemies तो उससे जो snake है अपने enemies को bite कर सकता है और उसमें जो poison है उसको transfer करने के लिए इन teeth का इस्तेमाल करता है उसके अलावा chew करने के लिए snake teeth का इस्तेमाल नहीं करता वो अपने शिकार को अपने prey को सीधा swallow करता है नेक्स है long answer type questions और इनके answer आपको 80 to 100 words में देने so question दिया है beaks of birds vary from one type of bird to another यानि कि जो birds की beak होती है वो bird to bird vary करती है अलग-अलग type की bird की अलग-अलग type की beaks होती है मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो birds की beak है depend करती है on the food they eat जो खाना वो खाते हैं उसी के according उनकी beak होती है तो इसमें दिया है write the purposes for which birds use their beaks और आपको बताना है किस-किस चीज में birds अपनी beak को use में लाते हैं इस्तिमाल में लाते हैं so different birds use their beaks for different purposes अलग-अलग जो birds होती है अलग-अलग चीज के लिए अपनी beak का इस्तिमाल करती है like some birds use them for crushing and breaking seeds कुछ ऐसी birds होती है जो seeds को बीज को तोड़ने के लिए crush करने के लिए या फिर उसको break करने के लिए उसका इस्तिमाल करते हैं जैसे जितने भी grain eating birds होते हैं जैसे कि आपका pigeon है या फिर sparrow है या फिर parrot है तो आपने देखा होगा उपर वाली beak उनकी curved होती है और इस तरह की जो curd beak होती है वो hard beak होती है और वो seeds को crush करने का काम करती है आगे दिया some uses them to suck nectar from flowers और कुछ ऐसी birds होती है जो nectar को suck करने के लिए flowers का जो rust होता है उसको suck करने के लिए इस्तेमाल करती है जैसे की hummingbird उसके बाद आगे दिया some birds also use it to tear meat और कुछ ऐसी birds होती है जो meat को tear करने के लिए जो है अपनी beak का इस्तेमाल करती है जैसे hawk या फिर eagle and some use them to catch insects in mud and water और कुछ ऐसी birds होती है जो mud और water में जो insects होते है उनको पकड़ने के लिए insects को mud में या water में पकड़ने के लिए अपनी beak का इस्तेमाल करते है और जैसे की बगुला जो आपका होता है उसकी long beak होती है और flat beak होती है तो flat होने की वज़े से क्या कर सकते है वो insects को भी पकड़ सकते है या फिर fish जो है पानी में उसको भी वो पकड़ सकते है आगे दिया है think, find and write इसमें आपको question दिया है find out and write the names of the birds, animals described below आपको नीचे कुछ birds और animals जो नीचे description दिया है उनका आपको नाम लिखना है they are not mentioned in the chapter और ये भी दिया गया है कि in birds का जिक्र जो है chapter में नहीं किया गया है so इसमें पहला दिया है birds which sleeps during the day but remains awake at night आपको ऐसी bird का नाम बताना है जो दिन में सोती है और रात में जागती है तो ये description दिया है और इसका आपको नाम बताना है तो ऐसी कौन सी bird है that is owl उल्लू जो है दिन में सोता है और रात में जागता है उसके बाद next है national bird of India ये bird जो है इंडिया की national bird है तो ये कौन सी bird है that is peacock उसके बाद next है national animal of India इंडिया का national animal कौन है that is tiger उसके बाद next दिया है a bird that cannot fly एक ऐसी bird का नाम लिखना है जो उड़ नहीं सकती है तो ऐसी बहुत सारी birds है जैसे की आपकी कीवी है या फिर ostrich है तो दोनों birds ऐसी है जो की उड़ नहीं सकती है उसके बाद या फिर डॉडो भी एक flightless bird है next है the bird which sorry the bird with the largest egg यानिकी ऐसी bird जिसका सबसे बड़ा जो है एग होता है तो ऐसी bird है ostrich ostrich का एग जो है bird kingdom में सबसे बड़ा एग होता है next question है smallest bird आपको बतानी है तो smallest bird है hummingbird उसके बाद next है an extinct bird extinct का मतलब क्या होता है जो की विलुप्थ हो चुकी है जो की जिस species का एक भी living जो है organism या फिर living individual जो है नहीं बचा है तो उसको बोलते है extinct extinct में आप देख सकते हैं जो animal है उसमें जो dinosaur है that is an extinct animal और birds में आपको पूछा है कि कौन सी bird extinct हो चुकी है विलुप्थ हो चुकी है so that is dodo और ये एक flightless bird थी उसके बाद next है an endangered bird endangered क्या होती है जो विलुप्थ होने की कगार पे है यानि कि जो उसके individuals है बहुत कम बचे हो that is called endangered और उनमें है great Indian bastard उसके बाद next है largest bird आपको बताना है तो largest bird कौन सी है that is ostrich next दिये है the names of some birds are given below in jumbled form आपको नीचे कुछ birds के नाम jumbled form में दिये है write the correct name of the bird against each आपको हर एक के सामने उसका correct नाम लिखना है तो पहला देखिए one, two, three, four, five, six, seven seven letters से मिल करके इस bird का नाम बना है तो इसको आप unjumble करने की कोशिश करिए उसके लिए आप video को पोज कर सकते हैं तो मैं आपका एक साथ मैं आंसर दे रहा हूँ आप video को पोज करकरके अपना आंसर ढूंड सकते हैं तो पहला जो bird है that is sparrow उसके बाद next देखिए next है आपका Indian Robin उसके बाद आपका जो next bird है that is Barbit या जिसको हम Copper Smith Barbit भी बोलते हैं उसके बाद next है that is Taylor bird और उसके बाद जो next है that is Sunbird next question दिया है birds do not have teeth then how do they chew the food that they eat यानि इसमें दिया है कि जो birds है उसके दात नहीं होते बीक होती है तो वो अपने खाने को किस तरह से चबाते हैं या आपको बताना है तो birds जो है they don't chew the food they swallow their food वो birds क्या करती है वो chew नहीं करती है चबाती नहीं है खाने को सीधे निगल जाती है swallow करती है next question आपको दिया है match the type of claws in the column A to the bird in column B according to their feet तो इसमें आपको actually में 3 column दिये हैं पहले column में आपको claw दिये हैं जो birds के पंजे होते हैं claw होते हैं वो दिये हैं अलग-अलग birds के जो second column है उसका description दिया है किसलिए उसका इस्तेमाल किया जाता है और जो third column है उसमें उनका नाम दिया गया है birds का तो आपको इन पीनों को match करना है तो सबसे पहले जो है पहले देखिए जो पहला claw है वो किसलिए काम में आता है to swim in water तो आप देख सकते हैं ये padded जो है webbed feet है बीच में से जो claw है उसके skin जो है मिली हुई है तो इसको webbed feet बोलते हैं और ये क्या काम करती है पानी में swim करने के लिए तैरने के काम आती है इस तरह के जो claw होते हैं और ये duck के होते हैं बत्तक के जो है इस तरह के claw होते हैं next देखिए next है to catch its prey अपने शिकार को पकड़ने के काम इस तरह के जो claw आते हैं और ये होते हैं hawk के या फिर जो आपके eagle है eagle का भी इसी तरह का claw होता है उसके बाद next देखिए so to walk on the land जो जमीन है जमीन पे walk करने के लिए इस तरह से लंबे जो पैर है लंबे claw है उसका इस्तेमाल किया जाता है और ये होते है mostly ostrich के उसके बाद next दिया है to hold the tree branch tree branch को पकड़ने के लिए इस तरह से claw जो है ये design किये गए है और ये होते हैं आपके sparrow के उसके बाद next दिया है to climb the tree पेड़ पे चड़ने के इस्तेमाल करने के लिए जो है इस तरह के claw use होते है और ये होते हैं आपके parrot के next question दिया है where does coil lay its egg आपको बताना है कि जो coil है वो अपने अंडे कहां देती है तो इसका हमने पहले भी discuss किया है coil lays its egg in crow's nest यानि कि कोई के घौसले में जो है coil अपने eggs को ले करती है अपने अंडे देती है और crow अपने अंडे समझके उनको hatch करता है और उसके बाद जब उनके जो बच्चे है वो बड़े हो जाते है और वो आवाज निकालने लगते है तो crow उसको चौच मार करके भगा देता है उसके बाद next दिया है what type of teeth does a snake have यानि कि जो snake के teeth है वो किस तरह से होते है so the snake have curved hollow teeth curved होते हैं और hollow होते हैं अंदर से खोकले होते हैं so they are called fangs उनको fangs बोला जाता है उसके बाद next दिया है where do sparrows and pigeons make their nest sparrow और pigeon अपना जो घर है अपना जो घोसला है वो कहां बनाते हैं so sparrows and pigeon can make their nest anywhere कहीं भी बना सकते हैं like on the cupboard cupboard के उपर बना सकते हैं behind the mirror or in abandoned houses खाली पड़े मकानों में mirror के पीछे cupboard के उपर कहीं भी sparrow और pigeon अपना घर बना लेते हैं next question दिया है label the body parts of the bird use the options given in the box यहाँ पे नीचे box में आपके option दिये हैं जैसे back, belly, breast, claws तो यह option यूज़ करके नीचे जो bird दी है उसके आपको body parts को label करना है तो सबसे पहले देखिए आपका back तो यह है आपका back portion उसके बाद यह आता है आपका next belly उसके बाद इसी के उपर आपका breast then claw यानि की पंजे उसके बाद आप जो आता है crown mostly birds के उपर crown नहीं होता है so लेकिन जो head के उपर का part होता है that is called crown उसके बाद next है आपका eyes जिसके एक pair होता है उसके बाद tail जो पूच को कहते हैं उसके बाद throat then beak then wing इसमें next दिया है name any four of the following इसमें इन में से आपको चार बताने हैं flesh eating animals चार मास खाने वाले जानवर बताने हैं तो कौन-कौन से हैं lion हैं tiger, leopards and wolf तो ये चारो क्या है flesh eating animals है उसके बाद next दिया है bird sanctuaries in India भारत में जो है पक्षी अभ्यारन जो है आपको वो बताने हैं चार पक्षी अभ्यारनों के नाम बताने हैं so first is भरतपुर bird sanctuary that is in राजस्थान उसके बाद next है ओखला bird sanctuary ये उत्तर पर्देस में नौइडा में है उसके बाद सुल्तानपूर bird sanctuary है जो की गुडगाओं हरियाना में है उसके बाद चिलका लेक bird sanctuary है जो की आपका उडिशा में है इसके बाद next question दिया है make a picture of the nest आपको किसी भी bird का nest बनाना है तो आप अपने से एक nest बना लेंगे आगे दिया है for what purposes the following beaks are used आपको यहाँ पर कुछ birds के beaks दिये है उनकी चौँच दी गई है और आपको बताना है वो किस काम में आती है तो पहली आप देखिए so first जो है to tear and eat meat तो जो इस तरह से जो sharp pointed beak होती है उसका काम क्या होता है meat को tear करना और meat को खाने के काम आती है second है to make holes in wood and tree trunks तो यह जो है woodpecker की second beak है और उसका इस्तेमाल tree में hole करने के लिए छेद करने के लिए इस्तेमाल की जाती है next है to suck nectar from flowers flowers से nectar सक करने के लिए इस तरह से stroke है जैसी जो beak है वो इस्तेमाल में आती है next है to find insect and worms from mud and shallow water तो यह जो beak है यह long है and flat beak है तो इसका इस्तेमाल जो है shallow यानि की छिचले पानी से कम पानी में से या mud में से insect और worms को ढूंडने में उन्हें खाने में इस्तेमाल करने के लिए beak इस्तेमाल होती है next है to break and crush seeds यह जो है curved beak है और छोटी beak है और इसका इस्तेमाल जो है जितने भी grain eaters birds होती है जैसे pigeon है parrot है तो उसमें इस तरह की beaks पाई जाती है और यह seeds को तोड़ने के काम आती है next है to cut and eat many kind of food यह जो next है वो crow की beak है जो की एक omnivorous bird है वो food जो plant based food भी खाता है और साथ में flesh भी खाता है तो अलग अलग type के जो food item है उसको काटने और खाने के काम यह भी काती है यदि बच्चों आपको यह वीडियो अच्छे लगी हो तो आप इसको like और share कर सकते हैं साथी आपका कोई भी आउट हो कोई query है तो आप हमें facebook, instagram और telegram पे follow कर सकते हैं तो उसका link description में भी दे दिया जाएगा और साथी नीचे भी आपको हमारे facebook, instagram और telegram का link दिया हुआ है तो wait करिए हमारे next video का मिलते हैं next video में